मैं ये कह रहा हूं कि आज ये फैसला देने के बाद CJI साहब को खुद दुख हुआ होगा और दुख होना चाहिए। आज क्योंकि ये प्रूव हो गया है कि भारत देश में 16-16, 18-18 घंटे पढ़ने वाले गरीब मिडिल क्लास का बच्चा एमबीबीएस करने का सपना बिल्कुल ना देखे। Thanks. मैं ये बना के बैठा था,
बना के बैठे
ये देखिए, ये मैं बना के बैठा था। Thanks CJI and supreme court for ये पकड़, ये पकड़ो, पकड़ो, ये देखिए आप, ये देखिए, सत्यमेव जयते, ये बना के बैठा था, ये सब बना के बैठा था। मतलब मुझे पूरा भरोसा था माननीय न्यायालय पे। आज आपने दिल तोड़ दिया और अब इसके आगे कुछ बोलने के लिए नहीं रहा, बस यही।
Supreme Court का फैसला जो आज आया है नीट को लेकर, री नीट को लेकर, उसको लेकर जो छात्र हैं वो बहुत मायूस हैं, दुखी हैं। कुछ छात्र Supreme Court में जिन्होंने पिटीशन फाइल किया था वो रो कर के बाहर निकले, क्योंकि उनको लग रहा था नी नीट री नीट होगा तो हमारे साथ न्याय होगा। कुछ बच्चों को लग रहा है री नीट नहीं हुआ, हमारे साथ न्याय हुआ है, क्योंकि कुछ ऐसे बच्चों की बात है जिनका पेपर ईमानदारी से क्लियर हुआ है। वो सोच रहे थे भैया एक बार हो गया है, अगर री नीट हुआ तो कैसे होगा। इसके बातचीत करने के लिए हमारे साथ समाज सेवी डॉक्टर भूपेंद्र चौरसिया मौजूद हैं। दूसरे भाई हमारे, आपका क्या नाम?
शेखर सर।
शेखर, शेखर मौजूद हैं, जो सुबह से लेकर के शाम तक मैं जब भी आता हूँ कवरेज करने कोर्ट में मुझे मिलते हैं और सुनते रहते हैं। दो फ़ोन इनके पास है, एक से सुनते एक से देखते हैं कि लगातार क्या वहाँ पर चर्चा चल रही है अंदर। शायद आप अंदर भी जा सकते हैं लेकिन अंदर नहीं जाते।
जी जी जी, नहीं नहीं, मैं
हम्म, तो भूपेंद्र चौरसिया जी, आज जो फैसला आया है, क्या क्या कहें इस फैसले को?
सर मैं देखिए, मेरी आंखों में जो है आंसू हैं। मैं आ, मतलब ऐसा लग रहा है मैं खुद एक एमबीबीएस डॉक्टर हूँ, पर आज ये फैसला देख के ऐसा लग रहा है कि मैं फिर खुद फेल हुआ हूँ, क्योंकि 24 लाख परिवारों की लड़ाई थी और बड़ी उम्मीद थी कि CJI साहब एक अच्छा फैसला देंगे, ऐतिहासिक फैसला देंगे, क्योंकि ये इस्टेब्लिशमेंट तो हुआ था कि पेपर लीक हुआ है, और पेपर लीक के साथ साथ आप समझिए एनटीए ने ऑन रिकॉर्ड कहा कि आंसर की के साथ व्हाट्सएप पे ये पेपर भेजा गया। हमारे वकीलों के पास शायद उतने सबूत नहीं थे कि वो इस बात को प्रूव कर पाते कि पेपर पटना और हज़ारीबाग के अलावा और कहीं नहीं गया। पर मुझे लगता है कि बेनिफिट ऑफ डाउट स्टूडेंट्स को मिलना था, क्योंकि देखिए 155 लोग अगर इसमें विक्टिम पाई गए, मतलब सॉरी 155 लोग अगर रेड हैंडेड पाए गए हैं, क्या उनने करप्शन किया था, वो करप्शन का पार्ट थे, और सीबीआई की कंक्लूसिव रिपोर्ट अभी तक नहीं आई थी। सीबीआई ने अभी केस को ख़त्म नहीं किया। आप मुझे एक बात बताइए सर, आपके चैनल के माध्यम से मैं CJI साहब से और भारत सरकार से ये पूछता हूँ, कल आप संजीव मुखिया को पकड़ लेते हैं, और संजीव मुखिया के फ़ोन में अगर ये आ जाता है कि पेपर उसने पूरे भारत में भेजा था तो आप बताइए, आप, मैं कहूँगा मुझे लगता है मोदी जी खुद बैठ के रोएंगे, क्योंकि मोदी जी भी एक ईमानदार आदमी हैं। भरोसा था मुझे, सरकार पे भरोसा था, CJI साहब भी बहुत ईमानदार आदमी हैं। मतलब मैं CJI साहब को या Supreme Court को कुछ नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूं कि आज ये फैसला देने के बाद CJI साहब को खुद दुख हुआ होगा और दुख होना चाहिए, क्योंकि अगर आप 23 लाख लोगों का रीनीट नहीं कर सकते थे कोई बात नहीं, आप 13 लाख लोगों का रीनीट कर देते जो क्वालिफाइड थे। आप वो नहीं कर सकते थे सर, आप 2 लाख लोगों का कर देते। अरे आप सब कुछ छोड़िए, आप 1,08,000 का कर देते। आज आपने जो बेनिफिट ऑफ डाउट बच्चों को ना दे के उन माफियाओं को दिया है, आज ये प्रूव हो गया है कि भारत देश में 16-16, 18-18 घंटे पढ़ने वाले गरीब मिडिल क्लास का बच्चा एमबीबीएस करने का सपना बिल्कुल ना देखे। मैं मैं आपके चैनल के माध्यम से कहूँगा कि जो भी गरीब के बच्चे हैं, आपको बिल्कुल हक नहीं है एमबीबीएस करने का।
पढ़ाई करने की जरूरत ही नहीं है।
आपके पास या तो 30-40 लाख रुपए हो, आप पेपर खरीदें, आप ओएमआर की सेटिंग करें और आप डॉक्टर बने। और 2024 का नीट इतिहास में याद रखा जाएगा, काफ़ी काफ़ी मायनों में याद रखा जाएगा।
पहले ऐसा कभी हुआ है? इससे पहले
सर 2015 में सेम केस था, उसमें 44 लोगों को, जैसे यहाँ 155 लोगों का इस्टेब्लिशमेंट हुआ है कि वो बेनिफिशियरी हैं, ऐसे 44 लोगों को बेनिफिशियरी 15 में माना गया था और माननीय न्यायालय ने पेपर को कैंसिल किया था और रीनीट हुआ।
कैंसिल किया, री नीट हुआ था तब
उस टाइम भी मोदी साहब की गवर्नमेंट थी, 15 की बात है, जब एआईपीएमटी होता था, ऑल इंडिया पीएमटी होता था।
दो हज़ार
तो क्या कहूँ भाई, बस ये कहूँगा कि आज CJI साहब एक ऐतिहासिक फैसला सुनाते। आप मान के चलिए जब से रिजल्ट आया है मेरे पास कम से कम 50 पेरेंट्स के फ़ोन आ गए हैं। शुरू के 10 फ़ोन तो मैंने उठाए, उसके बाद मैंने फ़ोन उठाना भी बंद कर दिए।
आज आज में सुबह से शाम
आज की मैं नहीं, सुबह की नहीं, मैं अभी आपको एक घंटे की बात बता रहा हूँ जब से फैसला आया है। किसी के बाबूजी, किसी की माताजी रो रहे हैं, कह रहे हैं कि हम 650 660 नंबर लाने के बाद परिवार के साथ वैष्णो देवी घूमने गए थे बच्चे के लिए, और पूरी उम्मीद थी, क्योंकि मैं उनकी उम्मीदें को, उम्मीदों को बांध के रख रहा था कि नहीं आप भरोसा रखिए, Supreme Court पे रीनीट ज़रूर होगी। आप लोग भी मुझे मिलते थे तो मैं कहता था अरे रीनीट ज़रूर होगी।
री नीट होगा।
मैं कितने चैनलों पे कहता था कि रीनीट तो होने जा रहा है, अब ये देखना है कि कितने लोगों के लिए होता है। पर सर आज जो फैसला आया है उससे मुझे ये तो नहीं पता कितने लोगों को इनजस्टिस हुआ है, बट जस्टिस नहीं हुआ लोगों के साथ। दो अलग-अलग बातें हैं। एक तो यह है कि इनजस्टिस कितनों के साथ हुआ है ये मुझे नहीं पता। 24 लाख लोग थे, शायद 23 लाख नब्बे हज़ार ईमानदार होंगे, दस लाख दस हज़ार नहीं सेटिंग की होगी, बट जस्टिस नहीं हो पाया जो ज़रूरतमंद थे। क्योंकि देखिए, हमारे भारत के संविधान के हिसाब से अगर हम कहीं पे अपनी बात नहीं पहुंचा पा रहे हैं तो अंत में हमारे पास एक ही जगह होती है, माननीय Supreme Court. अब बताइए इसके बाद हम कहाँ जाएं? कुछ नहीं है।
क्या ऐसा सबूत कोई नहीं था कि लोग ये भी कह रहे थे भैया ठीक है पूरे भारत का रीनीट ना हो, लेकिन कुछ सेंटर का हो जाए जिस जिस सेंटर पे धांधलेबाजी पाई गई है, क्या वहाँ के भी सबूत नहीं पहुँच पाए?
देख, देखिए भैया, मैं एक ही चीज़ कहूँगा,
इतना स्ट्रोंग तंत्र है उन लोगों का।
मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि आप एक लाख आठ हज़ार बच्चों का रीनीट कर देते, ये जो पच्चीस तीस हज़ार मुन्ना भाई एम बी बी एस है ना, जिनने तीस तीस चालीस चालीस लाख में सीट खरीदी है, ये एग्जिट हो जाते सिस्टम से। पर अब मुझे नहीं पता कि वो उनने क्यों फैसला नहीं लिया, पर भारत तैयार रहे, क्योंकि आने वाले वक्त में छः सात साल बाद यही डॉक्टर, यही 2024 नीट वाले डॉक्टर हमारे भारत के हेल्थ केयर सिस्टम को संभालेंगे। और अगर इनने तीस तीस चालीस चालीस लाख में सीट खरीदी है तो समझिए ये कैसी डॉक्टरी करने वाले।
ये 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 भ्रष्टाचार करेंगे, ये अपने तीस चालीस लाख भी पूरे करेंगे।
सर देखिए, मैं आपको क्या बता रहा हूँ, आज मतलब एक होता है ना कि आदमी निराश होता है और एक होता है कि आदमी टूट जाता है। आज 24 लाख परिवार, मैं CJI साहब से कहूँगा, मैं आपके फैसले पे कुछ भी बोलने वाला नहीं हूँ, मैं भी एक आम नागरिक हूँ भारत का, पर CJI साहब आज मुझे ये पूरा भरोसा है कि आपने ये जो फैसला सुनाया है इससे आप खुद भी खुश नहीं होंगे। अब मुझे नहीं पता आपने किसके दबाव में फैसला सुनाया या हमारे वकील पर्याप्त सबूत आपको नहीं दे पाए, जो भी रीज़न रहा हो एक्स वाई जेड, पर आज न्याय के मंदिर में अन्याय हो गया, न्याय नहीं हुआ, यही कहूँगा।
नहीं नहीं आपको लग
और अब इसके आगे मैं कुछ नहीं कह पाऊँगा सर, अब कुछ बोलने लायक कुछ बचा नहीं है, क्योंकि उन पेरेंट्स का दर्द हमने उस दिन से समझा जिस दिन से वो हमारे पास आए, जंतर मंतर पे हम उनके साथ थे और हर जगह वकीलों से मिलने जाना होता था, शिक्षा मंत्री से मिलने जाना होता था, एनटीए जाना होता था। हम, हम, हम सुबह नौ बजे आ जाते थे यहाँ पे कि यार नहीं यार बच्चों के साथ खड़े रहना है, क्योंकि वो बच्चे थे, वो सोलह सोलह अठारह अठारह साल उन्नीस उन्नीस साल के बच्चे थे। हमने उनको सबको एकजुट किया हुआ था क्योंकि लड़ाई सच्चाई की थी। मुझे बहुत लोगों ने बोला कि यार तुम सरकार के विरोध, मैंने कहा नहीं ये गलत बात है, मोदी सरकार की मैं इज्जत करता हूं, मोदी जी की भी इज्जत करता हूं, मेरी लड़ाई सरकार के विरोध से बिल्कुल नहीं है। मेरा ये कहना है कि 24 लाख लोगों के साथ गलत हुआ और उसके लिए हम लड़ रहे थे।
क्या फ़ायदा हुआ इतना समय देने का, इतनी लड़ाई लड़ने का? पांचवी सुनवाई थी आज, कुछ फ़ायदा हुआ, कुछ मिला, लगा कि हाँ इस समय देने का कुछ हमें फल मिला?
सर देखिए, मैं तो ये कहूँगा कि मैंने पूरी शिद्दत से, पूरी अपनी सच्चाई से समय दिया।
और यही कारण है कि आज मेरी आंखों में कहीं ना कहीं दुख है, क्योंकि मैं बता रहा हूँ ना, मैं तो खुद एक एमबीबीएस डॉक्टर हूँ, मैं अपना काम काज करता हूँ, मैं दुखी फील कर रहा हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है मेरा रीनीट नहीं हो रहा।
बच्चों का क्या हाल हो रहा?
बच्चों की बहुत बुरी स्थिति है। अभी आप देखिए हर्ष इस तरीके से गया है कि भैया अब तो कुछ नहीं हो सकता और उसके बाबूजी का फ़ोन आया जा रहा है, वो बड़े दुखी हैं। अब मतलब कैसे हम उनको संभालेंगे और क्या होगा, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास प्राइवेट कॉलेज में देने के लिए बीस बीस तीस तीस लाख नहीं है। हमने जितनी पढ़ाई की थी उस हिसाब से हमें छप्पन हज़ार में आना था, हमें गवर्नमेंट सीट मिलनी थी। आप समझिए उनका दर्द, क्यों CJI साहब और क्यों Supreme Court ये दर्द नहीं समझ पाई। अगर समझा होता तो कम से कम मिनिमम आप एक लाख आठ हज़ार बच्चों का रीनीट करते। CJI साहब, मेरी आप बातों का बुरा मत मानिएगा, Supreme Court का बहुत सम्मान है, पर आज इस न्याय के मंदिर में अन्याय हो गया चौबीस लाख परिवारों के साथ।
आपका क्या नाम है?
जी मेरा नाम शेखर है।
शेखर। शेखर जी, आप क्या कहेंगे? ये तो कह रहे हैं न्याय के मंदिर में आज न्याय नहीं हुआ है, भावुक भी हो रहे हैं।
बिल्कुल, आज कहने के लिए हमारे पास शब्द नहीं है। हमने सोचा था कि Supreme Court न्यायालय सी जी हमारे जस्टिस जी आज एक ऐतिहासिक फैसला सुनाने वाले थे, लेकिन वो नहीं हो पाया। बड़ा दुख है। और ये उन 24 लाख स्टूडेंटों के साथ नहीं है, 24 लाख फैमिली का आज बड़ा दुख का वो है कि अब जवाब नहीं है देने के लिए कि क्या बोले। लेकिन आज जीत उनकी हो गई जो पेपर लीक माफिया थे, और जो हम जैसे सब मेहनती सब थे, आज इस न्यायालय में बड़ा।
मेहनती आज जीत हुई है उन लोगों की।
सर मैं तो ये
आपको कहेंगे देखिए क्या कर लिया आप लोगों ने, Supreme Court पहुंच गए तो कर क्या लिया।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि Supreme Court ने जब अपनी नोटिंग लिखा रहा था, मैं वो सुन रहा था, Supreme Court ने कहा कि एक तो वो जो एक क्वेश्चन था उसको लेके उनने कुछ डिफरेंस किया है, तो अब उससे रैंक में काफ़ी फ़र्क आएगी, क्योंकि कुछ बच्चों को चार नंबर अलॉट हुए थे जिनके अब माइनस फाइव होंगे, क्योंकि पहले तो वो उनका आंसर गलत होगा और उनका माइनस वन ऐड किया जाएगा। उसके बाद उनने ये भी कहा कि सीबीआई पूरे निष्पक्ष तरीके से जांच करे और अगर आगे भी इन 155 लोगों के अलावा कोई और अभ्यर्थी पाया जाता है जिसने गलत किया है, उसके खिलाफ भी कार्रवाई हो। मैं यही कहूँगा कि मतलब इंसाफ होना चाहिए था वक्त पे, पर इंसाफ नहीं हुआ।
आरोपियों के लिए क्या कहा है कोर्ट ने जो पकड़े गए?
उन आरोपियों के लिए तो यही कहा है कि उनको डिबार होना चाहिए। एनटीए कह रहा है हमने उनको डिबार कर दिया, हम उनको एग्ज़ाम नहीं देने देंगे। पर देखिए, मैं आप, आप मेरी बात को समझने की कोशिश करिए, यहाँ पे वो लोग जो हैं वो गलत नहीं है, सिस्टम गलत है। देखिए आप समझिए, आपने मुखिया जैसे आदमी को जो हिस्ट्री शीटर पेपर लीकर है, अगर उसको आप सीबीआई नहीं गिरफ्तार कर पा रही और उसका भतीजा जो है रॉकी भैया, वो पहले भी जो है इस तरीके के केस में 2017 में नीट पेपर का फोटो लेने के, जे, के उसमें वो जेल जा चुका है। ये लोग प्रोफेशनल पेपर लीक गैंग है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस
जो टेक्निकल मजबूत, टेक्निकल भी मजबूत है, जो जो सोशल के तरीके से भी मजबूत है, जो पैसे से भी मजबूत है, शायद जो पावर से भी मजबूत।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा लगता है Supreme Court ने आज वही देखने की कोशिश करी जो एनटीए के वकीलों ने दिखाया। अगर उनने हमारे वकीलों की दलीलें सुनी होती, आप एक बात बताइए, पूरे भारत देश में 4750 सेंटरों पे परीक्षा होती है। सीकर के सेंटर चौरानवे परसेंट रिजल्ट देते हैं। सीकर में टोटल 44 सेंटर हैं जहां पे टॉपर्स आए हैं। राजकोट में एक सेंटर में 1900 में से 1300 बच्चों ने टॉप किया, 12 बच्चों के 1200 से सात सात सौ से ऊपर आए। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये चिन्हित करती है कि पेपर लीक सिर्फ पटना हजारीबाग तक नहीं रुका, वो आगे भी गया, पर शायद हमारे पास कोई सबूत नहीं था। अच्छा, ये ये नहीं गया, इसका सबूत भी एनटीए के पास नहीं था, पर मैंने बताया ना कि बेनिफिट ऑफ डाउट जो बच्चों को मिलना था वो नहीं मिला और आज न्याय के मंदिर में अन्याय हो गया।
तो देखिए किस तरीके से निराश हैं, डॉक्टर भी हैं, कभी नीट के छात्र भी रहे होंगे,
बिल्कुल सर, बिल्कुल रहे हैं और बस यही कहूँगा, नहीं आज मैं आपको बता रहा हूँ, मैं बहुत कॉन्फिडेंट था।
उस समय सोचा नहीं होगा ऐसा।
मतलब आप ये मान के चलिए, अगर आप देखिए, एक होता है कि किसी चीज़ पे भरोसा होना और एक होता है कि नहीं ये होगा ही होगा। आप आप देखिए, मैं यहाँ पे किसी को क्रिटाइज क्रिटिसाइज करने नहीं आया हूँ। ये देखिए सर क्या लिखा है मैंने, थैंक्स, मैं ये बना के बैठा था,
बना के बैठे थे यार, दिखाओ भाई सब पास से दिखाओ।
ये देखिए, ये मैं बना के बैठा था, thanks CJI and Supreme Court for giving justice. ये देखिए, ये ये पकड़िए, ये पकड़ो, पकड़ो, ये देखिए आप, ये देखिए, सत्यमेव जयते, ये बना के बैठा था, सत्यमेव जयते फाइनली रीनिट, ये सब बना के बैठा था। मतलब मुझे पूरा भरोसा था माननीय न्यायालय पे। आज आपने दिल तोड़ दिया और अब इसके आगे कुछ बोलने के लिए नहीं रहा। बस यही कहूँगा कि आगे भविष्य में एनटीए कम से कम इस बात की एश्योरिटी दे, भारत सरकार एश्योरिटी दे कि नीट जैसे पेपर में जहां आप डॉक्टर्स बना रहे हैं भारत देश के, इस तरीके की धांधली ना हो, नहीं तो एक गरीब परिवार का बच्चा डॉक्टर बनने का सपना देखना छोड़ देगा।
सपने नहीं देख। अब कहने के लिए मेरे पास भी कुछ नहीं है, जो आपने देखा वो आप कमेंट में बता सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही, नमस्कार।